हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज यदि नदी ना होती तो क्या होता पर निबंध लिखना सिखा रही हूँ। जग की प्यास कौन बुझाता, यदि नदी ना होती तो प्रकृति की सुंदरता कौन बढ़ाता, यदि नदी ना होती तो। नदियों के बिना प्रकृति की कल्पना करना बहुत मुश्किल लगता है। नदियाँ हम सब मनुष्य, पशु पक्षी, पेड़ पौधे सभी को जल देती है। नदियों के जल से किसान अपने खेतों की सिंचाई करते हैं। नदी के पानी के बिना जीवन की कल्पना कठिन है। हम जितना भी पानी का इस्तेमाल करते हैं वह प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से नदियों से मिलता है। यदि नदियाँ ना होती तो हम सब प्यासे और भूखे रह जाते। पूरी धरती बंजर और रेगिस्तान बन जाती। नदियों के जल के बिना हमारे प्रतिदिन के काम जैसे खाना बनाना, कपड़े धोना आदि कैसे पूरे हो पाते। नदियों पर बांध बनाए जाते हैं जिससे बिजली बनाई जाती है। नदियों के बिना बिजली का निर्माण नहीं हो पाता। नदी प्रकृति की सुंदरता में चार चांद लगाती है। बिना नदियों के प्रकृति की सुंदरता अधूरी रह जाती। कई पर्यटक नदियों की सुंदरता को देखने नदी के किनारे आते हैं। नाविकों और मछुआरों को काम नहीं मिल पाता। नदियों के बिना पानी में रहने वाले जीव जंतुओं का भविष्य खतरे में आ जाता। धरती भी समाप्त हो जाती। नदियों का हमारे धार्मिक जीवन में भी महत्व है। पूजा पाठ, अनुष्ठान, कर्मकांड आदि नदियों के किनारे ही किए जाते हैं। नदियों के बिना धार्मिक कार्यों की ये सब सुविधाएं नहीं मिल पाती। अतः नदियों के बिना हमारा जीवन जीना मुश्किल हो जाता। नदियों के पानी को हमें गंदा नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।